हेलो दोस्तो स्वागत है एक बार फिर से आज की वीडियो में आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है यानि की इंपोर्टेंट है हेल्थ के नजरिये से तो दोस्तो पहले ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जादस जादस शेयर कीजिएगा तो आप सब ना चाहते हैं healthy रहना चाहते हैं बहुत सारे फाइदे मिलेंगे आपको नासरी वज्यान आपके बच्चे अगर नहीं पीते हैं तो आप किस तरीके से सब्सक्राइब यूस सब्सक्राइब कर तो अच्छी किस तरीके से उसको टेस्ट भी बनाए और हेल्दी बदी बनाए आज में एक परसन aç कला एक दिन में, एक medium size کی गाजर जैसी मैंने आपको यह दिखाई है वो पर्यापत होती है, एक गाजर आप ले सकते हैं अब माल लीज़े, आपके घर में चार लोगों को पीना है, तो आप चार से पांच गाजरों को ले सकते हैं, वो भी medium size इसकी गाजर लाल गाजर ही लीजिए लाल गाजर का जो जूस होता है वो अच्छा बनता है तो अब गाजर जो है आपकी थोड़ी सॉफ्ट होनी चाहिए तो मिठास भी बरकरार रहेगी और गाजर जो है ये तो थोड़ी सी कम लाल है और भी अच्छी खासी रेड जो गाजर होती है उसका जूस और भी अच्छा बनता है इसे अच्छे से छेल लिया है बारीक टुकडों में इसे काट ली दिये अब मिक्सी तो हर किसी के घर में होती ही है अगर आपके पास में mixi नहीं है तो आप इसे बारीक वाले कद्दूकस से कद्दूकस करके और कपड़े में डाल करके उसे निचोड़ करके जूस निकाल सकते हैं अब क्यूंकि mixi तो हर किसी के गार में होती ही है लेकिन कद्दूकस में क्या होता है इसमें आप देखेंगे बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं होगा तो आप क्या करेंगे इसमें हम पाउना ग्लास के लगभग पानी डाल देंगे और बस इसे अब हम अच्छे से पीस लेंगे ग्राइंड कर लेंगे बड़ा वाला जार लेना है आपने मिक्सीका तो देखें कितना अच्छे से यह पीस गया है तो हमने पूरा पानी एक साथ नहीं डालना है एक साथ डाल देंगे तो गाजर अच्छे से नहीं पीस पाएंगे इतना बचा हुआ पानी था हमने डाल दिया है यहां पर हम एक ग्लास जूस की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे है तो आप देखें जो है सिंपल हमारा गाजर का जूस तयार हो चुका है तो आप करना यह है कि इस तरीके से एक बड़ा कटोरा यह बरतन ले लीजिए इसमें रख लीजिए च्छनी स्ट्रेनर क्योंकि जूस देखें जब पीने में स्मूध होता है अगर जूस में चंक्स आ गए सबजियों के या फलों के मुग में तो बिल्कुर टेस्ट बिगड़ जाता है अगर आब स्ट्रो से फीना चाते हैं तो इस ट्रो भी काम नहीं करती है सईसे ब्लॉक हो जाती है और आपका जूस स्मूद नहीं बन पाएगा तो अब हम क्या करेंगे इस तरीके से चारो कोनों से उठाते हो इसे लेंगे और हलके हाथों से दबा देंगे और सारा जूस बहुत ही अच्छे से जो है निचुन करके पूरा निकल आएगा अब यहां पे देखे पिल्कुल निक जुरत नहीं है अब यह जो है हमारा यहां पे सिर्फ गाजर का जूस बनके तयार हुआ है अब हम इसमें मिलाएंगे और भी अच्छे चीज़े तो आप डाल दीजे इसमें चार च्छे पतियां पुदीने की पुदीने को बिल्कुल बारी कर दीजे इस तरीके से हाथ दीजे थोड़ा सा नीबू अब क्योंकि मैं एक ग्लास जूस में सिर्फ वन फोर्थ नीबू का रसी डाल रही हूं यानि कि एक नीबू के आप चार टुकड़े कर लीजिए और आपके चार ग्लास के लिए हो जाएगा नीबू बहुत ज्यादा नहीं लेना है क्योंकि फि बाकि चाय आप छोड़िए कॉफी को एकदम कर दीजिए बंद और इस तरीके से यह टेस्टी टेस्टी गाजर का जूस पीना शुरू कर दीजिए आपको बहुत ही ज्यादा खायदे मिलने वाले हैं तो अब इसे हम अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स कर देंगे जो भी ची इतना टाइम एक गाजर का जूस बनाने में लगा है उतना ही टाम टाइम लगेगा जो है पांच या च्छा यानी की पांच शे गलास जूस पूरी फैमिली के लिए आप दयार कर सकते हैं और सब को पिलाएं बच्चों से लेके बढ़ों से लेके बुड़ों तक को यह जू ही है